नमस्कार साथियों, एक बार फिर आप सभी का esmartereveryday चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यूपीएससी के द्वारा अलग-अलग विभागों में यहां पर वैकेंसी जारी किया जा चुका है, तो वीडियो को कंप्लीट देखेगा। मैं इस वीडियो में कंप्लीट जानकारी यहां पर देने वाला हूं। यहां पर दोस्तों वैकेंसी के बारे में बताने के साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊँगा कि आप इस पोस्ट के लिए कैसे कैसे आपको अप्लाई करना है। ठीक है फ्रेंड्स, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को जरूर Subscribe करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट जो है आपको यहाँ पर रेगुलर मिलता रहे। क्योंकि दोस्तों आपको इस चैनल पर 100% Authentic एंड Genuine निकली गवर्नमेंट भर्ती के बारे में ही जानकारी।
और फ्रेंड्स दी जाती है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन, इसके एडवर्टाइजमेंट नंबर की बात करें तो यहाँ पर चौदह ऑब्लिक दो हज़ार बाईस है। और यहाँ पर दोस्तों वैकेंसी जो है, कुछ वैकेंसी जो निकाली गई है एक्सपीरियंस बेस पे है और कुछ वैकेंसी जो है बिना एक्सपीरियंस के भी आप आवेदन कर पाएंगे। वहीं बा-, बात करें यहाँ पर आप देख पाएंगे, सबसे पहले हम वैकेंसी की बात करें तो सभी का यहाँ पर जो वैकेंसी नंबर है वो अलग-अलग है। तो सबसे फर्स्ट सीरियल नंबर में यहाँ पर देख सकते हैं और ये किस डिपार्टमेंट में निकाला गया है यहाँ पर आप देख सकते हैं, department of promotion of industry and internal trade, ministry of commerce and industry. इसमें एक ही पोस्ट यहाँ पर निकाला गया है। ठीक है, और इसके लिए यहाँ पर अगर हम पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर पोस्ट भी आप देख सकते हैं, टेक्निकल एडवाइज़र यहाँ पर बॉयलर की वैकेंसी यहाँ पर जारी किया गया है। ठीक है, इस पोस्ट के लिए यहाँ पर क्या यहाँ पर योग्यता होनी चाहिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें मैकेनिकल इंजीनियर वाले अप्लाई करेंगे जिनकी उम्र दोस्तों यहाँ पर 50 वर्ष तक है। इसके अलावा लेवल 14 के तहत आपको यहाँ पर सैलरी दी जाएगी। मैकेनिकल इंजीनियर के अलावा आपके पास एक्सपीरियंस भी यहाँ पर मांगा हुआ है, यानी कि 15 ईयर का एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगा हुआ है इन रिलेवेंट ट्रेड आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो। ठीक है, नेक्स्ट जो है यहाँ पर वैकेंसी सीरियल नंबर 2 में बताया गया है, इसमें वैकेंसी नंबर आपको दिख जाएगा, इसमें 11 यहाँ पर वैकेंसी यहाँ पर जारी किया गया है। इस पोस्ट की बात करें तो इस पोस्ट को यहाँ पर assistant director Hindi typewriting and Hindi stenography की वैकेंसी यहाँ पर जारी किया गया है। वहीं वैकेंसी को यहाँ पर कैटेगरीज वाइज यहाँ पर बांटा हुआ है, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं। लेवल 10 के तहत आपको सैलरी मिलेगी, एज आपकी 35 वर्ष होनी चाहिए। इस पोस्ट को अप्लाई करने के लिए बैचलर डिग्री वाले अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो है आपकी स्टेनोग्राफर में अगर आप अप्लाई करते हैं तो इसमें टाइपिंग स्पीड टेस्ट जो है आपका कंडक्ट कराया जाएगा। वहीं टाइपिंग स्पीड टेस्ट की बात करें तो यहाँ पर 100 वर्ड पर मिनट हिंदी की और शॉर्ट हैंड जो है टाइपिंग स्पीड 40 वर्ड पर मिनट के हिसाब से यहाँ पर टेस्ट जो है यहाँ पर लिया जाएगा। इसके अलावा एक साल का डिप्लोमा सर्टिफिकेट अगर आपके पास है हिंदी टाइपराइटिंग में या यहाँ पर स्टेनोग्राफी में तो आप अप्लाई कर पाएंगे। इसके अलावा नेक्स्ट हम बात करें नेक्स्ट भर्ती की तो यहाँ पर जो नेक्स्ट यहाँ पर भर्ती जो निकाली गई है यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर जो है वैकेंसी नंबर यहाँ पर पोस्ट रीडर टेक्सटाइल प्रोसेसिंग यहाँ पर processing and Indian Institute of handloom technology में निकाला गया है, जिसमें एक ही पोस्ट यहाँ पर जारी किया गया है। ठीक है, इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पर आप देख सकते हैं, एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिग्री होना चाहिए in textile processing and textile chemistry या bachelor of engineering, bachelor of technology in textile में होना चाहिए। एक्सपीरियंस भी यहाँ पर मांगा हुआ है, 5 ईयर का एक्सपीरियंस यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा इंपॉर्टेंट डेट की बात करें तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, और वहीं बात करें इंपॉर्टेंट डेट, यहाँ पर आप देखेंगे इस फॉर्म को भरने के लिए लास्ट डेट जो है 11 अगस्त तक आपको फॉर्म यहाँ पर फिलअप कर देना है। ऑनलाइन ही आपको आवेदन करना है और जो आप फॉर्म फिलअप करेंगे उसकी प्रिंटिंग की जो डेट है यहाँ पर 12 अगस्त यहाँ पर बताया गया है। ठीक है, तो चलिए अब सीख लेते हैं यहाँ पर आपको अप्लाई कैसे करना। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको वापस से दोस्तों यूपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। जैसे ही आप ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करते हैं तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस ओपन होगा। रिक्वायरमेंट वाले ऑप्शन पे जाके एडवर्टाइजमेंट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर एक और पेज ओपन हो चुका हो चुका है और जिस हम वैकेंसी के बारे में अभी हमने चर्चा किया वो यहाँ पर आप देख भी सकते हैं। यहाँ पर एडवर्टाइजमेंट नंबर 14/2022, इस पर क्लिक करके इसका नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए यहाँ पर नीचे दिए गए बटन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर ऑनलाइन रिक्वायरमेंट एप्लीकेशन ORA पे आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक और पेज ओपन हो चुका है और यहाँ पर दोस्तों जो अलग अलग वैकेंसी नंबर आप देख पा रहे हैं, पद यहाँ पर देख पा रहे हैं और यहाँ पर आवेदन करने का लिंक भी अलग अलग दिया गया है। जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन कर रहे हैं उसके सामने वाले बटन पे आपको आवेदन करने वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे कि दोस्तों आप असिस्टेंट स्टोर हैं तो यहाँ पर आवेदन करे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर दोस्तों इससे रिलेटेड यहाँ पर जो फॉर्म जो है यहाँ पर खुल चुका है। कुछ बेसिक इंस्ट्रक्शन वगैरह दिए गए हैं, इसको आप पढ़ सकते हैं और चाहें तो आप प्रिंट भी ले सकते हैं। नेक्स्ट आगे बढ़े वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। इसके अलावा यहाँ पर दोस्तों फिर से आपको यहाँ पर जो इंस्ट्रक्शन वगैरह है फिर से आपको पढ़ने के लिए मिल जाता है। उसके बाद फिर से आपको आगे बढ़े वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर नीचे देखेंगे एक छोटा सा बॉक्स दिया गया है, इसको चेक मार्क करेंगे, उसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। और यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है। तो नीचे जाएंगे तो नीचे आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन करके ऑप्शन दिया गया है, इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। न्यू रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करते हैं तो सबसे पहले यहाँ पर जो है आपको अपना नाम, फादर नेम, मादर नेम, अपना जेंडर, यहाँ पर कम्युनिटी आपको सेलेक्ट करनी है, आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं। इसके अलावा ये पूरी डिटेल आपको भरने के बाद यहाँ पर जो है सेव एंड कंटिन्यू पे आपको क्लिक करना है। एक बार यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हो जाने के बाद आपको फिर से दोस्तों आपको इसी साइट पे आना है। आपको रजिस्ट्रेशन आईडी आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे भेज दिया गया है, उसको यहाँ पर डालना है। यहाँ पर पासवर्ड जो आपने क्रिएट किया है वो डालना है, कैप्चा डालना है और लॉगिन करके फॉर्म को आगे भरा जा सकता है। इस वीडियो में इतना ही। इसी प्रकार की ऐसी Authentic एंड Genuine अपडेट के लिए आपको इस चैनल को Subscribe कर लेना है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद।